हेलो एवरीवन स्वागत है आप सब का आपके अपने यूटूब चैनल investology.com पे चलिए दोस्तों आज की important और exciting वीडियो को start करते हैं दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो हम आप के लिए लेकर आए है और एक dividend related वीडियो इस वीडियो में हमने 21 ऐसी कंपनिया लगाई है जिन्होंने अनौंस्मेंट कर दी है इन सभी डिविडेंट्स की execution date जो रहने वाली है वो है जुलाई के महीने में याद रहे यह जुलाई का तीसरा episode है जिन्हाने पार्ट नमबर 3 है इससे पहले हमने पार्ट नमबर 1 इन पार्ट नमबर 2 कवर किया था जिसमें हमने जुलाई किस बहुत सारी कंपनिया कवर की थी तो कौन से कंपनिया एक्स्टेट रिकॉर्ड इंफर्मिशन आपको इस वीडियो में जरूर मिलेगी आशा करका हूं आप इस वीडियो को आं तक जरूर देखोगे अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आये हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो फर सच वांड़फल और एक्साइटिंग कॉंटेंट विडाओ इनी फ़र्द डीले लेट्स के इस लिमिटेड जिन्होंने अनॉंस्मेंट कर दी है डिविडेंट की 0.50 रुपीज पर शेयर के हिसाब से 14 जुलाई के यहां पर एक स्टेट बेच सकते हो अगर आप बेचना चाहते हो आपको डिविडेंट फिर भी मिलेगा बात अगर करे करन स्टॉक प्राइस की दें दिस कंपनी वस ट्रेडिंग इस टॉपीज पर शेयर इंडरे स्टॉक मार्केट ते नेक्स्ट कंपनी इस महिंद्रा एपीसी इरिगेशन लिमि हम आपको जरूर बताएंगे और इसका ये भी मतलब निकल के आता है कि आप एक स्टेट के दिन इन शेयर्स को नहीं बेच सकते हो क्योंकि कंपनी ने अभी तक रिकॉर्ड डेट का अनॉंस्मेंट नहीं किया है जब तक कंपनी रिकॉर्ड डिकान नहीं करती है आपको इन इसका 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 नहीं किया है एक स्टेट के दिन आप इस शेयर्स को भी बेच नहीं सकते हो आपको ये डिमाट अकाउंट में ही रखना पड़ेगा if you want this dividend current stock price is 629 रुपीज पर शेयर the next company is 10 plate company of India Limited जिन हुने भी अनॉंस्मेंट कर दी है dividend की 2 रुपीज पर शेयर के हिसाब से एक स्टेट 14th July के यहां पर रखी गई है 13th July तक आप इस company में fresh buying कर सकते हो recorded अभी तक company disclose नहीं किया है जैसे ही हमें पता चलता है हम आपको जरूर बताएंगे आप इन शेयर्स को भी एक स्टेट के दिन नहीं बेच सकते हो company का recorded अनॉंस जब तक नहीं करेगी तब तक आपको ये DMAT account में ही रखने पड़ेंगे अगर आपका मकसद है dividend पाना current stock price is 229 rupees per share in today's stock market the next company is UPL limited जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 10 rupees per share के हिसाब से X date 14th July के यहां पर रखी गई है last day to buy the stock is 13th July recorded अभी तक company ने disclose नहीं किया है X date के दिन आप insurance को भी बेज नहीं सकते हो अगर आपका मकसद है dividend पाना current stock price is 821 rupees per share and if you compare this price with the amount of dividend I would say it's a very good dividend next company is Wend India Limited जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 20 rupees per share के हिसाब से X date 14th July के रखी गई है 13th July तक आप इस company में fresh buying कर सकते हो record date अभी तक company disclose नहीं किया है आप insurance को X date के दिन नहीं बेच सकते हो क्योंकि record date announcement अभी नहीं हुआ है current stock price is 4,318 rupees per share next company is Zydas Wellness Limited जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 5 rupees per share के हिसाब से X date 14th July के रखी गई है 13th July तक आप इस company में fresh buying कर सकते हो record date अभी तक company ने disclose नहीं किया है X date के दिन आप insurance को भी बेच नहीं सकते हो you have to keep all these shares in your DMAT account till the time company announces the record date current stock price is 2,190 rupees per share next company is Apollo Tires Limited जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 3.50 rupees per share के हिसाब से X date 15th July के रखी गई है last day to buy the stock is 14th July recorded अभी तक company disclose नहीं किया है जैसे ही हमें पता चलता है हम आपको जरूर बताएंगे साथ ही साथ आप insurance को भी X date के दिन नहीं बेच सकते हो अगर आप dividend चाहते हो current stock price was 229 rupees per share in today's stock market and if you compare this price with the amount of dividend I would say it's a very good dividend the next company is Utoll Limited जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 20 rupees per share के हिसाब से X date 15th July के रखी गई है 14th July तक आप इस company में fresh buying कर सकते हो recorded अभी तक company disclose नहीं किया है X date के दिन आप insurance को भी बेच नहीं सकते हो अगर आपको dividend चाहिए तो current stock price is 9,284 rupees per share next company is बारत Forge Limited जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 2 rupees per share के हिसाब से X date 15th July के यहां पर रखी गई है 14th July तक आप इस company में fresh buying कर सकते हो recorded 16th July के यहां पर रखी गई है 15th July याने X date के दिन आप इन shares को भी बेच सकते हो आपको फिर भी dividend मिलेगा current stock price is 8,60 rupees per share next company is बाइमेटल बेरिंग्स लिमिटेड जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 8 rupees per share के हिसाब से X date 15th July के रखी गई है last date to buy the stock is 14th July record date अभी तक company disclose नहीं किया है which means X date के दिन आप इन shares को बेच नहीं सकते हो अगर आपको dividend चाहिए current stock price is 4,65 rupees per share if you compare this price with the amount of dividend I would say it's a very good dividend next company is Birla Soft Limited जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 2.50 rupees per share के हिसाब से X date 15th July के रखी गई है last date to buy the stock is 14th July record date 16th July के रखी गई है 15th July के दिन आप इन shares को बेच सकते हो आपको dividend फिर भी मिलेगा current stock price is 388 rupees per share in today's stock market the next company is Chevyet Company Limited जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 175 rupees per share के हिसाब से X date 15th July के हाँ पे रखी गई है last date to buy the stock is 14th July record date अभी तक कमपनी इन इसक्लोज नहीं किया है X date के दिन आप इन shares को भी बेच नहीं सकते हो क्योंकि record date का अभी तक announcement नहीं हुआ है current stock price was 1,991 rupees per share and if you compare this price with the amount of dividend I would say it's a phenomenal dividend next company is Koramandal International Limited जिन हुने भी announcement कर दी है dividend की 6 rupees per share के हिसाब से X date 15th July की रखी गई है 14th July तक आप इस company में fresh buying कर सकते हो recorded अभी तक announce नहीं हुआ है जैसे ही हमें पता जलता है हम आपको जरूर बताएंगे X date के दिन आप इन shares को नहीं बेच सकते हो बागर करे current stock price की दिन this company was trading at 883 rupees per share in today's stock market next company is Danuka Agritech Limited जिन्हों ने भी announcement कर दी है dividend की 2 rupees per share के हिसाब से X date 15th July की रखी गई है 14th July तक आप इस company में fresh buying कर सकते हो recorded अभी तक company ने disclose नहीं किया है X date के दिन आप इन shares को भी बेच नहीं सकते हो अगर आप dividend चाहिए तो बात अगर करे current stock price की 1,001 rupees per share का इसका current stock price है next company is IG Petrochemicals Limited जुन्हों ने भी announcement कर दी है dividend की 7.50 rupees per share के हिसाब से 15th July की X date रखी गई है last day to buy this stock is 14th July record date अभी तक disclose नहीं हुआ है X date के दिन आप इन shares को नहीं बेच सकते हो current stock price is 672 rupees per share and if you compare this price with the amount of dividend I would say it's a good dividend next company is Escorts Limited जुन्होंने announcement कर दी है final dividend की and special dividend की final dividend 5 rupees per share के हिसाब से दिया गया है special dividend 2.50 rupees per share के हिसाब से दिया गया है total 7.50 rupees per share के हिसाब से dividend की announcement हो गई है यहां पे X date 15th July की रखी गई है last day to buy the stock is 14th July record date अभी तक mention नहीं किया गया है आप in shares को X date के दिन नहीं बेच सकते हो अगर आपको dividend चाहिए तो current stock price was 283 rupees per share in today's stock market next company is Mahindra and Mahindra Limited जिन्हों ने भी announcement कर दी है dividend की 8.75 rupees per share के हिसाब से X date 15th July की यहां पे रखी गई है last day to buy the stock is 14th July record date अभी तक mention नहीं किया गया है X date के दिन आप in shares को नहीं बेच सकते हो till the time company announces the record date बात अगर करे current stock price की दिन this company was trading at 772 rupees per share in today's stock market next company is new gen software technologies limited जिन्हों ने भी announcement कर दी है dividend की 3.50 rupees per share के हिसाब से X date 15th July की रखी गई है last day to buy the stock is 14th July record date 16th July का रखा गया है X date के दिन आप in shares को बेच सकते हो आपको dividend फिर भी मिलेगा current stock price was 697 rupees per share in today's stock market thank you so much for watching this video please make sure you subscribe to our YouTube channel note you